करनाटक से एक खबर पूरे देश के लिए एक संकेत देती है करनाटक सरकार ने बंगलूरू के करीब 250 मस्जिदों को नोटिस जारी किया है और कहा है कि मस्जिदों के लाउट स्पीकर की आवास की सीमा तै हो करनाटके डीजीपी ने सभी अधिकारियों को ऐसे लोगों के खलाब कार्रवाय करने के निर्देश भी दिए मौलवियों ने उसे माना और तै करना दोनों सुनुशिक कर दिया सवाल है कि जो काम बंगलूरू के मौलाना कर रहे हैं क्या वो देश के दूसरे हिस्सों में भी होगा? दोसों से धाईसों के करीब मस्जिद हैं बंगलूरू के जिनको ये नोटिस भीजा गया है अबरे सब्सक्राइब क्या ये आदेश जारी किया गया और मस्जिदों के मारणा को तरफ से क्या रेस्पॉंस सामने है जी आदेश से आप जानते हैं कि माज़ां के लिवाद करनाटक में चल रहा है इसके चलते कई लिवा और मस्जिदों के लिवाद करनाटक में चलते हैं क्या है कि ये जो सरकार का आदर्श है उनको पालन करेंगे और वो बेसिवल लेबल के जो मॉनिटर लेबल को मशीन होते हैं वो भी पिक्स करेंगे ताकि ये किसी को इससे आपतिना हो इस जानकारी के लिए तो मस्जिद में आवाज रोकने के उपकरण लगा रहे हैं मौला ना लाउट स्पीकर की आवाज नियंतरित करने वाले ये उपकरण है तो ये बैंगलोरो की मस्जिद की अच्छी पहल सामनी आई कि मस्जिद के मौलाना ने इस बात को माना और ये बात तस्दीक की जा रही है कि अब जो साउन है वो कंट्रोल डवे में होनी चाहिए ला लाउट स्पीकर से जो आवाज निकलेगी वो बहुत जादा नहीं होगी और इमरान हमारी साहिव की लगता वाज़ा बने में जो सरकार का आदेश है जो जिस सीमित लेवल पर जो आवाज होनी चाहिए उस पर मेटेंट किया जाए जी बिलकुल कल भी मैंने आपके चैनल के प्रोग्राम के एक शो में मैंने ये बात कही कि जो टेकनलाजी इसलफ असलुशन तो दे प्रॉब्लम जो इन्मेंशन हुआ है डेसिबल को लिमिट करने के लिए और उसको मोडिफाई करने के लिए वो सारी मज़िदें और चुके इसलाम एक जिमेदारी का मजभ है और जिमेदारी समाज के परती लोगों के परती और इस मुल्क की कानून के परती हमारी होनी चाहिए तो वो उनका लगाना बिल्कुल लाजमी है और मुझे लगता है देश भर में ये सब उसको इमेलमिट करें तो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा दूसरी बात ये है कि एक सियासी मामलिया भी सामने आ रहा है कि मैं ये समझता हूँ कि अगर डेसिबल्स को लिमिट करने का एक जो पैमाना है वो सुप्रीम पोर्ट या हाई कोर्ट के हवाले से सिर्फ मजजिदों के लिए नहीं था बलकि तमाम धार्मिक अस्थनों के लिए था तो अब ये इस बात पर हमारी जरूर नजर रहेगी इस जो दूसरे रिलिजियस प्लेसिस हैं वहाँ पे जो डेसिबल हाई लॉड पे बसते हैं या किसी भी धार्मिक पूजे के नाम पर अर्मिक्साइन के नाम पर जो ये चीज़े चाहे उकिजनली ही क्यों ना हो चाहे डीजे के तौर पर हो या कावण के तौर पर यहां पर भी नोटिसिस आएंगे और इनको भी डेसिबल को लिमिट करने के लिए ये ख्याल लोगों को आएगा और वो भी अपने जमेदारी निभाएंगे मुझे ऐसी आख्याएंगे नोटिसिस सब के लिए होनी चाहिए अगर आप एक तरफा एक कारवाई करेंगे लेकि मैंने स्वागत तो किया जरूर अपरी चीजा कर रहे हैं लोग जिम्मेदारे तो लेकिन जब सरकार के प्रेस्टेक्टिब में आते हैं तो सरकार सब के लिए सरकार का कोई धर्म नहीं होता तो हमारी कारवाई हमारे निर्देश हमारी नोटिसिस सब के लिए हो जो लगे एक समाज के अंदर लोगों को एक उम्मी जगे की है श्रयव जमाई यह चीज सरकार से पूछी जा सकती है तो मेरा सवाल सर्फ यह कि बाकी जगह भी क्या नोटिसिस की जरुत पड़ेगी यह जैसे कि आपने कहा कि हम लोग जिम्मेदार है और आप तो इस्लामे की स्कॉलर है तो आप खुद ही मांग करेंगी बाकी जगह जो मस्जिद है वहाँ पर भी लौड स्पीकर्स में यही डिवाइस लगाई जाए बिलकुल जायज बात है और देखिए सब लोगों को यह बात सुनाईए भी और वीडियो बना के भी श्वायब जमाई जो यहां से शाहिन बाग आंदोलन हमने चलाया पूरे देश भर के लोगों ने हमारी बात मानी एक आवाज पर खड़े हो और दूसरे की भूब को समझने के लिए हमको भूगा रखाना पड़ता है कि हम लोगों की भूब को समझे तो इतना बड़ा मैसेज जो होता है तो हम भी समाज के पर खड़े हमें जिमेदारी निभाएं और एवरिवेर हमारे जार्षन में हो या दूसरे स्टेट्स में हो जहां जहां भी आप बहुत हाइप पीच में उसको करते हैं उसको लिमिटेड डिसिबल की बिल्कुल होना चाहिए और जो बैगलोरू की जो मलाना है उनकी तरफ से तजदीक दिया गया उनकी तरफ से दलिल दी कही कि बहीं चुकि यह डिवाइस ऐसा डिवाइस जामा परजिद में भी लगाया गया है इसलिए हम लोगों को कोई गुरेज नहीं है और यह देश व्यापी इस तरफ पर होना चाहिए बहुत शुक्रे शुक्राइब आप कम तो जोने के लिए